हेलो गाइस, कैसे सब लोग, कैसे चल रही है सबकी पढ़ाई? बढ़िया एकदम। So my name is Sanjeev Pandey और स्वागत है आपका अपने प्यारे से चैनल में, खूबसूरत से चैनल में, jrtutorials में। सो, जैसा कि आपको पता है, we have completed the topic number 6। हम लोग ने छठवां टॉपिक कंप्लीट कर दिया था, which is nothing but a superposition of wave. Okay, और सुपरपोजिशन ऑफ वेव में हम लोग ने बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस किया है। That is, अगर हम लोग बात करें तो हम लोग ने डिस्कशन किया है स्टेशनरी वेव के इक्वेशन की, हम लोग ने बात किया है नोड एंटी नोड की, हम लोग ने बात किया है एयर कॉलम की। One of the important topic है, one of the important question है भाई, दोनों air column open at both end and closed at one end. हम लोग ने स्ट्रिंग वाइब्रेशन की बात की, हम लोग ने बीट फॉर्मेशन की बात की। ओके, ऑलमोस्ट हम लोग ने सारे के सारे डेरिवेशन सुपरपोजिशन में से डिस्कस कर लिए हैं और उसमें से एक डेरिवेशन गारंटी है, याद रखना। तो सुपरपोजिशन का वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो सबसे पहले जाओ सुपरपोजिशन का वीडियो देखो और यहां पे वापस जंप करो। That is called the wave optics. अब यहां पे आज हम लोग क्या करने वाले हैं, हम लोग को पढ़ने वाले हैं wave optics, nothing but your chapter number 7। अब यहां पे कहानी क्या है, this is nothing but a continuation part of, part of your ray optics. Ray optics हम लोग ने पढ़ा है 11th में, अब हमको पढ़ना है Wave Optics. यहां पे हम लोग क्या पढ़ते हैं, यहां पे हम लोग पढ़ते हैं वेव नेचर ऑफ लाइट। मतलब यहां पे जो तुम्हारा लाइट है वो शो करता है wave nature, wave nature of light. Okay, अगर हम लोग देखने जाए तो बहुत पहले, सबसे पहले थियरी आई थी, किसकी थियरी आई थी? सबसे पहले न्यूटन सर की थियरी आई थी, that called as corpuscular theory. Okay, मतलब न्यूटन सर ने क्या बोला कि भाई जो लाइट uh, है, लाइट हैज अ पार्टिकल्स, और उसके पास कौन से पार्टिकल्स है, उसको बोला गया, नाम दिया गया that is called corpuscles. Okay, उसको क्या बोला गया, कॉर्पस्कुल्स। तो उन्होंने बोला कि भाई जो लाइट है वो पार्टिकल से बना हुआ है बेसिकली। ओके, जो लाइट है वो पार्टिकल से बना हुआ है, और ऐसा मान भी लिया गया। ऑब्वियसली बहुत बड़े साइंटिस्ट थे, ओके, सर आइजैक न्यूटन बहुत बड़े साइंटिस्ट थे, तो वो चीजें मान ली गई। बट कहीं ना कहीं वो चीजें क्या हो गई, वो चीजें गलत साबित हो गई जब एक साइंटिस्ट आया, that is called Huygens. Okay, Huygens उनको बोलते हैं, हाइजीन्स बोल लो, हॉगिन्स बोल लो, कोई फर्क नहीं पड़ता। उन्होंने कहानी बताई, उन्होंने क्या प्रूफ किया, उन्होंने प्रूफ किया वेव नेचर। उन्होंने क्या प्रूफ किया, उन्होंने वेव प्रूफ किया वेव नेचर। मतलब उन्होंने बताया कि एक्चुअल में जो लाइट है that behaves as a wave, that behaves as a wave. उन्होंने कहानी दी वेव फ्रंट की, उन्होंने कहानी दी वेवलेट्स की। तो ये सारा चीज हमको यहां पे पढ़ना है। इसके बारे में ज्यादा डिटेल नहीं है हमारे पास, क्योंकि ये थ्योरी वहीं पे, वहीं पे अगर देखने जाए तो वहीं पे रुक गई। ओके, ये चीज गलत नहीं हुई, याद रखना। क्यों गलत नहीं हुई? क्योंकि तुमको एक टॉपिक है डुअल नेचर। जब हम लोग डुअल नेचर पढ़ेंगे ना, तो डुअल नेचर में ये चीज बताया गया है कि भाई जो लाइट है it has both nature, it has wave nature as well as a particle nature. मतलब ये कहीं ना कहीं कंप्लीटली गलत नहीं हुई। इसके बाद आइंस्टाइन आए, आइंस्टाइन ने फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट दिखाया, ये सुनो, ओके, जिसके लिए उनको नोबेल पुरस्कार भी मिला गया था। तो अगर हम लोग देखने जाए तो ये कहीं ना कहीं सही है, बट ये थियरी को वहां पे रोक दिया गया और बाद में हाइजीन्स को एक्सेप्ट किया गया और हाइजीन्स ने बताया कि वेव नेचर, भाई जो लाइट है वो वेव नेचर शो कर रहा है।
फिर वापस आइंस्टाइन आए, आइंस्टाइन ने वापस बता दिया कि भाई जो लाइट है वो शो करता है पार्टिकल नेचर। फिर उसके बाद एक और साइंटिस्ट आए that is called de Broglie, उन्होंने बता दिया भाई डुअल नेचर, मतलब लाइट के पास भी डुअल नेचर है और जो मैटर है मैटर के पास भी डुअल नेचर है। मतलब हम, आप, ये मार्कर, ये बोर्ड, ये सारे के सारे वेव हैं, ये सारे के सारे वेव है। ये सारा चीज डुअल नेचर में हम लोग पढ़ेंगे जब डुअल नेचर की कहानी आएगी, जब चैप्टर नंबर तुम्हारा मेरे I guess so 14 chapter number है, वो जब हम लोग पढ़ेंगे तो वहां पे कहानी आएगी। ओके, फिलहाल हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं that is wave optics. Okay, क्या डिस्कशन करने वाले हैं? Wave optics. तो यहां पे हम लोग पढ़ने वाले हैं वेव नेचर ऑफ लाइट। अब वेव नेचर ऑफ लाइट किसने बताया था? बताया था हाइजीन्स प्रिंसिपल ने। तो what is that principle? सबसे पहले प्रिंसिपल देख लेते हैं, बाद में उसके टॉपिक डिस्कस करेंगे। ओके, चलो, तो what is the principle? Principle क्या बोलता है? Each point on the wave front. Okay, अब सबसे पहले वेव फ्रंट की बात आती है, तो थोड़ा पॉज लो और वेव फ्रंट क्या है वो आके देख देखो वेव फ्रंट क्या होता है। तो उन्होंने क्या बोला, उन्होंने बोला कि भाई जितने भी जितने भी सोर्स है, ओके, मान लो कि यहां पे एक लाइट है, एक पॉइंट सोर्स है, मान लो this is a point source. Okay, बहुत लोगों को लग रहा होगा सर थोड़ा टेढ़ा देख के देख रहे हैं, एक्चुअल में मेरा जो गर्दन है उस पर थोड़ा सा मोच आया हुआ है, तो लिखने में भी मेरे को प्रॉब्लम हो रहा है और थोड़ा सा देखने में भी प्रॉब्लम हो रहा है, तो हो सके तो मैं शायद तक कैमरे में अच्छे से ना देखूं, थोड़ा सा साइड में देखूं, क्योंकि टर्न होने में बहुत ज्यादा तकलीफ दे रहा है ये चीज, तो थोड़ा सा एडजस्ट कर लेना आज। ओके, चलो, सो हम लोग बात करते हैं पॉइंट सोर्स की। ओके, देखो पॉइंट सोर्स की अगर हम लोग बात करें, मान लो कि भाई इस पॉइंट सोर्स से क्या निकल रहे हैं, ओके, लाइट वेव्स निकल रहे हैं, मान लो कि लाइट वेव्स निकल रहे हैं। अब अगर हम लोग देखने जाएं तो लाइट वेव्स किस किस डायरेक्शन में निकल सकते हैं, अगर हम लोग अगर हम लोग देखने जाएं तो लाइट वेव किस किस डायरेक्शन में निकल सकते हैं, ध्यान से देखो। तो मान लो कि इस डायरेक्शन में निकल रहे हैं, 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 हर एक डायरेक्शन में लाइट वेव निकलेंगे, हर एक डायरेक्शन में। मतलब स्पेसिफिकली बेसिकली देखने जाओ तो पूरे स्फेरिकली स्फेरिकली शेप में निकलेंगे बाहर। ओके, ऐसा नहीं है टू डी थ्री डी निकलेंगे ना, पर बाहर की तरफ भी तो वेव निकलेगा, अंदर की तरफ भी तो वेव निकलेगा, यस ओके, अब कहानी क्या हो रहा है, देखो मान लो कि अगर एक पार्टिकल कंसिडर करूं तो at a same distance, at a same distance जो पार्टिकल होंगे वो क्या करेंगे, सेम फेज से वाइब्रेट करेंगे, यस नो। मतलब मान लो कि ये वेव इस डायरेक्शन में अगर we travel कर रहा है, इस डायरेक्शन में भी we speed से ट्रैवल करेगा, इस डायरेक्शन में भी we speed से ट्रैवल करेगा, इस डायरेक्शन में भी we speed से ट्रैवल करेगा। तो अगर मैं सबके लिए टाइम इंटरवल डेल्टी पकड़ लेता हूं, ओके, एक छोटा टाइम इंटरवल पकड़ लो that is del T, तो we del T बोले तो डिस्टेंस हो गया।
तो v del t में ये वाला वेव जितना डिस्टेंस ट्रैवल करेगा, ये वाला वेव भी उतना ही डिस्टेंस ट्रैवल करेगा, ये वाला वेव भी उतना ही डिस्टेंस ट्रैवल करेगा, ये वाला वेव भी उतना ही डिस्टेंस ट्रैवल करेगा, सारे वेव सेम ही डिस्टेंस ट्रैवल करेंगे क्योंकि सबकी वेलोसिटी सेम है और सबके लिए टाइम इंटरवल भी सेम है। यस और नो? मतलब यहाँ पे जो पार्टिकल होगा, यहाँ पे जो पार्टिकल होगा और यहाँ पे जो पार्टिकल होगा, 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 ये सारे के सारे सेम फेज में वाइब्रेट कर रहे होंगे। यस और नो? ये सारे के सारे पार्टिकल क्या कर रहे होंगे? सेम फेज में वाइब्रेट कर रहे होंगे। The condition is कि भाई सबका डिस्टेंस क्या होना चाहिए? V into del T. सबका डिस्टेंस, इस पार्टिकल के लिए भी, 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 सबके लिए डिस्टेंस क्या होगा? V into del T. अब अगर देखने जाए, अगर मैं इसको कनेक्ट करूं सारे पार्टिकल्स को, तो ये जो पार्ट बन रहा है ना, this is called as wave front. इसको क्या बोला गया? इसको ही बोला गया वेव फ्रंट। ओके, मतलब मेरा जो वेव है, मेरा जो वेव है उसको एक परपेंडिकुलर बना दो, क्या बना दो? परपेंडिकुलर बना दो, and that perpendicular that become a wave front. Okay, इसको ही बोला गया वेव फ्रंट। मतलब बेसिकली तुम्हारा जो उन्होंने एक नजरिया, मतलब हाइजेंस ने एक नजरिया दिया वेव फ्रंट के फॉर्म में देखने को, ना कि वेव के फॉर्म में देखने को, वेव फ्रंट के फॉर्म में देखने को। ओके, अब इस वेव फ्रंट पे, इस वेव फ्रंट पे ये जो पार्टिकल्स है, यहाँ पे, यहाँ पे जो पार्टिकल्स है, ये एक्ट करेंगे एज अ सेकेंडरी सोर्स। ये क्या करेंगे? एक्ट करेंगे as a secondary source. Okay, ये क्या करेंगे? सेकेंडरी सोर्स बनाएंगे। अब ये सेकेंडरी सोर्स बनाएंगे मतलब मेरे को नेक्स्ट वेव फ्रंट मिलेगा। अब सेकेंडरी सोर्स कैसे बनाएंगे भाई? यहां पे क्या करेंगे, same VT distance, same VT distance का एक सर्कल uh, बना लो, आर्क बना लो, और ये जो डिस्टेंस रहेगा, मतलब ये जो रेडियस रहेगा, ये कितना रहेगा? That is V into del T, that is V into del T. ऐसे यहां पे भी आर्क बनेगा, यहां पे भी आर्क बनेगा, यहां पे भी आर्क बनेगा, ये सुनो, हर एक जगह आर्क बनेगा। अब क्या करो, ये आर्क को टेंजेंट बना दो भाई, इसको टेंजेंट बनाओ, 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 इसको टेंजेंट, ऐसे बहुत सारे आर्क रहेंगे ना। हर एक को अगर मैं टेंजेंट बनाते जाऊंगा, हर एक को टेंजेंट बनाते जाऊंगा, तो ये क्या कर्व की तरह ऐसा नहीं बन जाएंगे? तो this is called as secondary wave front. इसको क्या बोला गया? Secondary wave front. अब यहां पे जो पार्टिकल रहेंगे वो as a tertiary source act करेंगे और वो तुमको टर्शरी वेव फ्रंट बना के देंगे। यस और नो? ऐसी करते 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 मतलब मेरा जो वेव है वो फॉर्म, वो मतलब बाहर निकलेगा in the form of wave front, in the form of wave front. ये स्फेरिकल वेव फ्रंट की बात हो रही है, मतलब अगर इसको थ्री डी में इमेजिन करोगे तो ये ऐसा कुछ बनेगा। ओके, मतलब ऐसे बाहर निकलेगा, ये ऐसे बाहर निकलेगा अगर तुम लोग इमेजिन करोगे। मतलब क्या है, ये जो कहानी है ये वेव के फॉर्म में नहीं है, ये वेव फ्रंट के फॉर्म में है। क्या है? वेव फ्रंट के फॉर्म में। मतलब अगर हम लोग देखने जाए तो जैसे हम लोग पॉन्ड में ये डालते हैं ना, क्या बोलते हैं, आ, कोई भी स्टील वाटर में हम लोग पत्थर डालते हैं, कोई भी डिस्टर्बेंस क्रिएट करते हैं तो रिपल्स फॉर्म होते हैं ना, यस और नो? तो that one ripple, वो जो एक रिपल है वहां पे देखो, तो वो जो रिपल है वो सेम टाइम इंटरवल पे सेम डिस्टेंस ट्रैवल कर रहा है। ऐसा नहीं है ना कि भाई एक रिपल थोड़ा आगे चला गया और एक रिपल थोड़ा पीछे, सारे के सारे रिपल सेम डिस्टेंस पे हैं। अब सारे के सारे रिपल सेम डिस्टेंस पे हैं, इसका मतलब वो सेम फेज में वाइब्रेट कर रहे हैं। अब वो सेम फेज में वाइब्रेट कर रहे हैं तो सारे के सारे देखो एक ही, एक ही क्रस्ट बनाए हैं, सारे के सारे एक, एक ही क्रस्ट बनाए हैं। अब वही क्रस्ट धीरे धीरे आगे जा रहा है, वही क्रस्ट धीरे धीरे आगे जा रहा है। ऐसा नहीं कि एक जगह का क्रस्ट आगे चला गया, मतलब मान लो कि ये सर्कल है, ऐसा कुछ तो, ऐसा कुछ तो सर्कल है और एक जगह का क्रस्ट आगे चला गया, ऐसा मान लो, ओके, एक जगह का क्रस्ट क्या हो गया, आगे चला गया। ऐसा होता है क्या कभी? कभी देखा है क्या? कभी, अ, पत्थर फेंको तो पूरे के पूरे जो सर्कल रहेंगे, जो उसके रिपल्स रहेंगे, वो एक साथ आगे बढ़ते, एक साथ आगे। ऐसा नहीं है कि थोड़ा सा रिपल टूट के आगे चला गया, ना ना ना। सो ये जो रिपल्स है ना, that is nothing but a wave front, that is nothing but a wave front, मतलब वेव का फ्रंट वाला part, okay, that is nothing but a wave front. तो उन्होंने वेव फ्रंट की कहानी दी, उन्होंने क्या दी, वेव फ्रंट की कहानी दी। क्लियर बात समझ में आ रहा है? और ये जो पार्ट है that is called wavelets. Wavelets मतलब वो एज अ एक्ट करेंगे सेकेंडरी सोर्स, ओके, वो सेकेंडरी सोर्स की तरह काम करेंगे, ओके। ये मैंने, अ, पानी के विथ रेस्पेक्ट टू में समझाया, बट इसको लाइट में समझने की कोशिश करो क्योंकि हम लोग लाइट का डिस्कशन कर रहे हैं। क्लियर बात समझ आई? तो यहां पे ध्यान दे, तो क्या बोला है, each point on the wave front act as a secondary source of light emitting the secondary light wave called as wavelets. उनको क्या बोला गया, वेवलेट्स। मेरा जो सेकेंडरी, अ, लाइट्स के जो सोर्सेस है उनको क्या नाम दिया गया, wavelets, in all direction which travel with a speed of light, which travel with a speed of light. Clear बात समझ आई? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये हाइजेंस प्रिंसिपल। अब उन्होंने क्या बोला, उन्होंने बोला कि अगर तुमको कुछ भी बनाना है, मान लो कि अगर मैं बात करूं सिलेंड्रिकल के लिए, तो मान लो कि एक सिलेंड्रिकल सोर्स है, मतलब एक लीनियर सोर्स है। अब यहां से लाइट निकल रहा है, मान लो ये मेरा वेव है, ये क्या है, वेव है। तो क्या करना है मेरे को, यहाँ पे परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है, हर एक को परपेंडिकुलर ड्रॉ करो, हर एक को परपेंडिकुलर ड्रॉ करो। अब ऐसे अगर परपेंडिकुलर ड्रॉ करूंगा तो कैसे का परपेंडिकुलर बनेगा, देखो सारा परपेंडिकुलर जुड़ के क्या ही बन जाएगा, सारा परपेंडिकुलर अगर मैं जोड़ने जाऊं तो सारा का सारा परपेंडिकुलर जुड़ के एक सिलेंड्रिकल बन जाएगा कि नहीं, ये बन जाता है सिलेंड्रिकल वेव फ्रंट। क्या बन जाता है, सिलेंड्रिकल वेव फ्रंट, ओके। किसके लिए, अगर लीनियर सोर्स रहा तो, लीनियर सोर्स के लिए, लीनियर सोर्स रहा मतलब एक तरह का, अगर तुम लोग देखो ट्यूबलाइट, तुम्हारा जो ट्यूबलाइट होता है, कभी ट्यूबलाइट को तुम लोग जलाओ, ये तुम्हारा ट्यूबलाइट है, इसको कभी जलाओ तो देखो लाइट ऐसे फैलती है, ऐसे फैलती है। But at the same time कभी बल्ब जलाओ तो बल्ब जलाओगे तो पूरा स्पेरिकली फैलती है। तो अगर हम लोग देखने जाए तो अगर लीनियर सोर्स रहेगा तो सिलेंड्रिकल वेव फ्रंट बनेगा। क्या बनेगा, सिलेंड्रिकल।
बट अगर यही पॉइंट सोर्स रहा तो जो वेव फ्रंट बनेगा that is a spherical wave front. कैसे बनेगा? स्फेरिकल वेव फ्रंट बनेगा। और अगर मान लो कि आ, आ, बहुत पैरेलल सोर्स आ रही है बहुत दूर से, बहुत दूर से बहुत सारी पैरेलल सोर्स आ रही है, मान लो कुछ ऐसा है तो साइड में कर देते हैं, मान लो ऐसा है, ओके, बहुत सारी पैरेलल सोर्सेस आ रहे हैं, कहीं दूर से आ रहे हैं, ओके। अब अगर पैरेलल सोर्सेस है तो इसके लिए जो वेव फ्रंट बनता है ना that is a plane wave front, okay. मान लो कि यहाँ पे बहुत सारी ऐसे लाइंस है, अब वो लाइंस को परपेंडिकुलर अगर तुमको बनाना है तो इनडायरेक्टली तुमको वो परपेंडिकुलर क्या ही बनाना पड़ेगा, वो तुम्हारा क्या रहेगा, देखो ऐसा परपेंडिकुलर प्लेन रहेगा और यहां से तुम्हारे वेव्स जा रहे सारे के सारे, मतलब वहां पे तुम्हारा जो वेव फ्रंट रहेगा ना वो प्लेन वेव फ्रंट रहेगा। कैसा रहेगा? प्लेन वेव फ्रंट ऐसा रहेगा। और ये सारी की सारी सोर्सेस आ रही है यहां से, ये सारी पैरेलल सोर्सेस है। बात समझ में आ रहा है कि नहीं समझ में आ रहा है बिल्कुल? ओके, तो इसको बोलते हैं प्लेन वेव फ्रंट। मतलब अगर पैरेलल सोर्सेस रहेंगे, बहुत सारे पैरेलल सोर्सेस, तो क्या ही बनता है, तब बनता है प्लेन वेव फ्रंट। क्लियर, बात समझ में आ गई? ओके, समझ में आया क्या है हाइजीन्स प्रिंसिपल एवरीवन, पक्का? तो अगर कहीं पे तुमको ड्रॉ करना है वेव फ्रंट तो इस चीज का ध्यान देना कि भाई तुम्हारे वेव को परपेंडिकुलर वेव फ्रंट ड्रॉ होगा, तुम्हारा वेव जिस डायरेक्शन में रहेगा उसके परपेंडिकुलर क्या होगा तुम्हारा ये वेव फ्रंट ड्रॉ होगा। क्लियर, बात समझ में आ गई एवरीवन? ओके, नेक्स्ट थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं हम लोग यहाँ पे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, वेवलेंथ और स्नेल्स लॉ की कहानी। ओके, छोटी सी कहानी है, ज्यादा बड़ी कहानी नहीं है अगर हम लोग देखने जाए तो। तो नेक्स्ट तुम्हारा बेसिक रिलेशन है दैट इज स्नेल्स लॉ का रिलेशन। स्नेल्स लॉ क्या ही होता है, अगर तुमको याद होगा रे ऑप्टिक्स अगर तुमने पढ़ा होगा तो जो साइन आई था डिवाइड बाय साइन आर, ये बराबर होता था एक कांस्टेंट से, और वो कांस्टेंट को हम लोग बोलते थे mu, that is a refractive index. Okay, उसको एन से रिप्रेजेंट किया जाता था या म्यू से रिप्रेजेंट किया जाता था, दैट डजंट मैटर। एन से रिप्रेजेंट करोगे तो भी चलेगा, म्यू से रिप्रेजेंट करोगे तो भी चलेगा। ओके, एन से हम लोग रिप्रेजेंट क्यों नहीं करते, क्योंकि बहुत जगह एन यूज होता है फ्रीक्वेंसी के लिए भी। ओके, अब अगर तुम लोग एन से रिप्रेजेंट कर रहे हो तो ये ध्यान देना कि फ्रीक्वेंसी रिप्रेजेंट करो न्यू से। ओके, तो अगर हम लोग यहां पे देखने जाए तो यहां पे क्या ही कहानी था, यहां पे कहानी था भाई साइन आई बराबर होगा साइन आर से, और जो कि बराबर होगा refractive index of medium two divide by medium one.
ये होता था refractive index of medium 2 और ये होता था रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ मीडियम 1, है ना? याद आ रहा है? ये हम लोग ने ऑलरेडी 11th में देखा हुआ है ये चीज, हाँ है ना? अगर मैं यही बात करूं in terms of velocity, in terms of velocity, तो वेलोसिटी कैसे डिफाइंड होती थी? वेलोसिटी कैसे होती थी भाई? इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती थी। जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज्यादा उसका वेलोसिटी कम, जिसका वेलोसिटी, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम उसकी वेलोसिटी ज्यादा। यस और नो? वेलोसिटी के साथ ये चीज इनवर्सली प्रोपोर्शनल थी। तो मैं बोल सकता हूं V1 बाय V2 बराबर होता है म्यू टू बाय म्यू वन, है ना? मतलब अगर मैं रिफ्रैक्टिव इंडेक्स देखने जाऊं तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हमेशा वेलोसिटी से इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। बट वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या होता है? V is equal to n lambda. Okay, तो अगर यहां पे पुट करूं, but speed is, speed of wave क्या ही होता है? स्पीड ऑफ वेव ऑलरेडी हम लोग ने 11th में पढ़ा हुआ है, that is v is equals to n lambda, where n is frequency and lambda is wavelength, हाँ है ना? तो यहां पे अगर मैं सब्स्टिट्यूट करूं, अगर यहां पे मैं सब्स्टिट्यूट करूं तो क्या ही मिलेगा, देखो जरा, तो थोड़ा सा ऊपर कर देते हैं, इसको थोड़ा सा ऊपर कर देते हैं। तो अगर मैं सब्स्टिट्यूट करूं तो क्या ही मिलेगा, देखो जरा, v1 क्या हो जाएगा, v1 हो जाएगा n lambda 1 divide by n lambda 2 is equals to mu two by mu one. N n cancel, तो यहां से बोल सकता हूं मेरे therefore mu two by mu one बराबर हो जाता है लैम्बडा 1 बाय लैम्बडा 2 से। ये चीज का ध्यान देना। अब मैंने फ्रीक्वेंसी कट क्यों की? क्योंकि वेव की एक ऐसी प्रॉपर्टी है फ्रीक्वेंसी जो कभी भी मीडियम चेंज करने पे चेंज नहीं होगी। देखो मीडियम चेंज होने पे वेलोसिटी चेंज हो जाएगी, मतलब स्पीड चेंज हो जाएगा, वेवलेंथ भी चेंज हो जाएगा, बट जो फ्रीक्वेंसी है वो कभी भी मीडियम चेंज होने पे डिपेंड नहीं करती, वो अपने इनिशियल सोर्स पे ही डिपेंड करती है। ओके, जैसे कि अगर मैं बोलने जाऊं कि मान लो कि लाल कलर है तो भाई लाल कलर लाल कलर ही रहने वाला है, याद रखना। ओके, भले वो कितना भी मीडियम चेंज कर ले उसकी फ्रीक्वेंसी सेम ही रहने वाली है। ओके, अगर वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में अगर मान लो कि वो रेडियो वेव है तो रेडियो वेव की फ्रीक्वेंसी वही रहने वाली है। हाँ, अगर वो मीडियम चेंज कर रही है तो हो सकता है कि उसका लैम्बडा चेंज हो जाए, हो सकता है क्या होगा ही, और हो सकता है उसकी वेलोसिटी भी चेंज हो जाए, बट जो फ्रीक्वेंसी की कहानी है वो सेम होती है। तो मीडियम 1 में भी फ्रीक्वेंसी सेम होगा, मीडियम 2 में भी फ्रीक्वेंसी सेम होगा, तो दोनों की फ्रीक्वेंसी कैंसिल हो गई। तो that's why lambda 1 by lambda 2 is equals to nu 2 by nu 1, और मैं बोल सकता हूं nu 2 by nu 1 is equals to lambda 1 by lambda 2। This is the relation between refractive index and wavelength. Clear बात समझ में आई एवरीवन? पक्का कहानी समझ में आ रही कि नहीं समझ में आ रही एवरीवन? पक्का? ओके चलो, तो बेसिकली आज का जो टॉपिक था वो इंट्रोडक्शन वाला पार्ट था। इसमें हम लोग क्या-क्या देखने वाले हैं मैं बता देता हूं। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है तुम्हारा polarisation, interference and diffraction. Okay, तो हम ये तीनों चीज कवर करने वाले हैं। पोलराइजेशन भी कवर करने वाले हैं ये टॉपिक में, हम लोग इंटरफेरेंस भी कवर करने वाले हैं और हम लोग डिफ्रैक्शन भी कवर करने वाले हैं। ओके, याद रखना। ओके, सो क्या करो, फटाफट फटाफट इसके पहले के सारे जितने भी वीडियोस है सारे पढ़ के बैठ जाओ, क्योंकि जैसे ही ये, ये चैप्टर स्टार्ट करेंगे ये चैप्टर भी फटाक से हम लोग खत्म कर देंगे। ओके, दो से तीन लेक्चर में, ज्यादा ज्यादा तीन से चार लेक्चर में हम ये चैप्टर खत्म कर देने वाले हैं। और इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट डेरिवेशंस लेने वाले हैं, याद रखना। तो वो चीज ध्यान दे के पढ़ाई करना। क्लियर, बात समझ में आ गई? तो ये वीडियो इंट्रोडक्शन होने वाला है तो इसलिए ज्यादा बड़ा नहीं करते इसको, खाली आज छोटा सा ही टॉपिक लेते हैं। बाकी हम लोग नेक्स्ट लेक्चर से स्टार्ट करेंगे हमारा पोलराइजेशन वाला पार्ट। क्लियर, बात समझ में आ गई एवरीवन? ओके, चलो। सो, अगर वीडियो पसंद आए तो क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है, चैनल पे फर्स्ट टाइम हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और शेयर जरूर कर देना। अगर कुछ डाउट है तो कमेंट सेक्शन में तुम लोग पूछ सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, चलो, सो आज का वीडियो यहीं पे एंड करते हैं। आज के लिए बस इतना ही। That's it for today, thank you so much.